Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well और बहुत बढ़िया हैं। मैं भी बहुत मज़े में हूँ और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी class 12 की जो फ्लेमिंगो बुक है उसकी last poem aunt jennifers tigers, और इसकी ऑथर हैं, इसकी पोएट हैं एड्रीन रिच। सबसे पहले हम पोएट के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि पोएट के बारे में पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हम पोएट से कनेक्ट कर पाएँ कि पोएट का ऐसा क्या माइंडसेट था जो उसने ये पोम लिखी। So let's begin about the poet. Adrienne Cecile Rich, she was born in 1929। ये इनकी बर्थ कब हुई थी? 1929 में, और इनकी डेथ हुई है 2012 में। She was an American poet, essayist and feminist. ये एक अमेरिकन पोएट थी, एसेइस्ट यानी बहुत सारे एसेज लिखती थी और फेमिनिस्ट थी। अब फेमिनिस्ट क्या होता है? फेमिनिस्ट वो लेडीज़ होती हैं जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस रखती हैं फीमेल्स के फेवर में। अगर किसी औरतों के साथ बुरा व्यवहार हो रहा है, बुरा बर्ताव कर रहे हैं घर में, या उनके साथ कोई कोई बहुत बड़ी घटना हो गई है, तो ये फीमेल्स हमेशा उनके सपोर्ट में रहती हैं। ये फेमिनिस्ट होती हैं। तो जो हमारी पोएटेस हैं वो भी फेमिनिस्ट रह चुकी हैं। One of the most widely read and influenced poets of the second half of the twentieth century. तो ट्वेंटियथ सेंचुरी के सेकेंड हाफ की ये बहुत फेमस पोएट थी और इनकी पोम्स हमेशा इन्फ्लुएंस्ड रहती थी, यानी लोगों को इन्फ्लुएंस करती थी, लोगों को अच्छे रास्ते पे हमेशा ले जाती थी। She talks about a woman's experience in her married life. और इस पोम में aunt jennifers tigers में ये किसके बारे में बात करती हैं? एक वुमन के बारे में बात करती हैं जो अपनी मैरिड लाइफ, अपनी शादीशुदा लाइफ में बहुत ज़्यादा हार्श ट्रीटमेंट फेस करती है अपने हस्बैंड से। She has tried to explore the inner feelings of a woman who is living under the dominance of men. इस पोम के थ्रू पोएट ने, पोएटेस ने हमें क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है कि एक वुमन की इनर फीलिंग्स क्या होती हैं, यानी एक औरत के अंदर कौन से विचार होते हैं, कौन से व्यूज होते हैं, वो वो क्या फील करती है जब वो एक ऐसी टॉक्सिक मैरिज में फंस जाती है जिसमें उसका हस्बैंड हमेशा उसे डोमिनेट करता है, यानी उसे हमेशा परेशान करके रखता है और वो अपने मन का कुछ नहीं कर सकती। सो, उसी सब के बारे में हम इस पोएट में आज, पोएम में आज पढ़ेंगे। Let's begin with the introduction of the poem. In the poem Aunt Jennifer's Tigers, a woman expresses her suppressed feelings through her art. ये जो पोम हम पढ़ रहे हैं aunt jennifers tigers, इसमें हम एक वुमन के बारे में पढ़ रहे हैं जिसका नाम है जेनिफर। वो क्या बता रही है? वो अपनी फीलिंग्स के बारे में बता रही है अपने आर्ट के थ्रू, अपनी कला के थ्रू। वो क्या कर रही है? वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है, यानी सुई धागे से एक कपड़े पर कुछ सिल रही है, कुछ बना रही है। तो ये उसकी आर्ट है, ये उसकी कला है। तो अपनी आर्ट के थ्रू वो अपनी सप्रेस्ड फीलिंग्स बता रही है, यानी वो फीलिंग्स जो उसके अंदर दबी हुई हैं, जो बाहर नहीं आ पा रही हैं क्योंकि उसके हस्बैंड से वो डरती है।
Aunt Jennifer is the victim of the male dominated society. Male dominated society क्या होती है? वो सोसाइटी जिसमें जो मेल्स होते हैं, जो आदमी होते हैं, वो फीमेल्स को डोमिनेट करते हैं, उन पर दबाव डालते हैं हर चीज़ का, और वो अपनी मन की मर्जी की कुछ नहीं कर सकती हैं। तो आंट जेनिफर भी विक्टिम है, यानी शिकार है उसी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी के, क्योंकि उनके हस्बैंड बहुत डोमिनेटेड पर्सनैलिटी के हैं। She has no one to tell her mental and physical pain. उसकी लाइफ में, जेनिफर की लाइफ में कोई नहीं है जिससे वो अपना मेंटल और फिजिकल पेन बताए, क्योंकि उसके हस्बैंड बहुत डिमांडिंग है और बहुत ज़्यादा काम करवाते हैं, तो उनको फिजिकली पेन्ड है, यानी फिजिकली बहुत वीक है, और उनके इस बिहेवियर से उसको मेंटल टॉर्चर हो रहा है और वो मेंटली अपनी इस प्रॉब्लम को किसी के साथ शेयर नहीं कर पा रही क्योंकि कोई है ही नहीं। She makes a picture of a graceful and powerful tiger to convey her deep feelings. वो अपने आर्ट में, अपनी कला में जो वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है सुई धागे से, उसमें क्या बनाती है? उसमें एक टाइगर बनाती है। और टाइगर कैसा होता है? बहुत पावरफुल होता है, बहुत ज़्यादा प्राउड एनिमल होता है जिसको किसी से डर नहीं लगता, और बहुत ग्रेसफुल होता है, यानी बहुत ब्यूटीफुली वो वॉक करता है, उसकी चाल बहुत अच्छी होती है। तो वो ये सब चीज़ें अपनी आर्ट के थ्रू बना रही है जो कि अब उसकी खुद की पर्सनैलिटी से बिल्कुल ऑपोजिट है। एक तरफ वो टाइगर एम्ब्रॉयडरी में बना रही है जो कि बहुत पावरफुल होता है, जो कि बहुत निडर होता है, किसी से उसको डर नहीं लगता, और दूसरी तरफ वो खुद जो हर वक्त डरती रहती हैं, बिल्कुल पावरफुल नहीं है, बहुत वीक है और अपनी फीलिंग्स कभी एक्सप्रेस नहीं कर सकती है। This vividly shows the weakness of a woman and the clout and authority of a man in the marital life through the image of Aunt Jennifer in the poem. तो इस पोम में हमें पता चलता है कि एक औरत कितनी वीक हो जाती है, कितनी कमज़ोर हो जाती है, क्योंकि जो क्लाउट मैन होते हैं, क्योंकि जो मैन ऑफ द सोसाइटी होते हैं, जो आदमी होते हैं, उनको क्लाउट करते हैं, यानी कि टू हिट समवन, यानी कि उनको मारते हैं और उनके ऊपर जुल्म करते हैं, क्रूअल बिहेवियर करते हैं, तो वो कितनी वीक हो जाती हैं, क्योंकि मेन मेल्स जो होते हैं मैरिज में वो अथॉरिटेटिव होते हैं, उन्हें लगता है हर चीज़ का डिसीजन हम लें, हम आदमी हैं, हम, हम सुपीरियर हैं। और एक मैरिटल लाइफ में एक आंट जेनिफर जो थी वो कितनी तकलीफ में थी, कितने मेंटल एंड फिजिकल एंग्विश में थी, पेन में थी, वो सब हम इस पोम में पढ़ेंगे। Suppressed and oppressed, Aunt Jennifer wishes to be powerful and strong within, like the tiger in her heart, but fails. Oppressed का मतलब क्या होता है? हार्श ट्रीटमेंट, बहुत बुरा क्रूअल व्यवहार। <clears throat> तो आंट जेनिफर जो है बहुत सप्रेस्ड है, यानी अपने हस्बैंड के बिहेवियर से, डोमिनेंट बिहेवियर से बहुत दबी हुई हैं और ऑप्रेस्ड हैं, क्योंकि उनके हस्बैंड उनके साथ बहुत हार्श ट्रीटमेंट करते हैं, मे बी उनको हिट करते हैं, उन्हें तकलीफ पहुंचाते हैं। तो उनकी ये विश है, उनकी ये डिज़ायर है, उनकी एक, अ, इच्छा है कि जैसे एम्ब्रॉयडरी में मैं एक टाइगर बना रही हूँ जो कि किसी से नहीं डरता, बहुत बोल्ड है और निडर है, बहुत ब्यूटीफुल है, वैसी मैं बन जाऊँ। लेकिन उनकी ये इच्छा एक इच्छा ही रह जाती है, एक डिज़ायर बन के रह जाती है और वो फेल हो जाती हैं अपनी रियल पर्सनालिटी को दुनिया के सामने लाने में, क्योंकि इतने साल हो गए उनकी शादी को, वो अब इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के तले दब गई हैं।
सो ऑल दिस, एक वुमन की लाइफ में क्या एंग्विश होता है मैरिड लाइफ में, अगर हस्बैंड बहुत ज़्यादा डोमिनेटेड रहता है तो उसकी क्या विशेस मर जाती हैं, किल कर देती है वो अपने अंदर चीज़ें, वो सब इस पोम के थ्रू हम आज पढ़ेंगे। So let's begin with the explanation of the poem. Aunt Jennifer's tigers prance across a screen, bright topaz denizens of a world of green. तो पोम में किसके बारे में बात हो रही है? एक लेडी के बारे में बात हो रही है जिसका नाम है जेनिफर। वो क्या कर रही है? वो अपनी आर्ट, अपना कला, अपनी कला दिखा रही है, यानी कि एम्ब्रॉयडरी कर रही है। वो क्या बना रही है? एक टाइगर बना रही है एक कपड़े पर सुई धागे की मदद से। तो वो बोल रहे हैं कि जो एम्ब्रॉयडरी पे, जो कपड़े में एम्ब्रॉयडरी कर रही है आंटी आंट जेनिफर जो कर रही है, वो टाइगर की एक इमेज बना रही है। और जो उनका टाइगर है वो प्रांस कर रहा है, यानी वॉक और move around with in high springy springy steps, यानी बड़े बड़े स्टेप्स ले रहा है और बोल्ड स्टेप्स ले रहा है। ब्राइट टोपस, टोपस क्या होता है? A bright yellow colour of stone. Topaz एक तरीके का प्रेशियस स्टोन है जो बहुत ब्राइट येलो कलर का होता है। तो वो बता रही हैं, बता रही हैं कि जो वो बना रही हैं टाइगर को, वो टोपस कलर का, यानी ब्राइट येलो कलर का, और बहुत शाइन कर रहा है डे लाइट में। इस तरीके की वो एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं एक टाइगर की। Denizens of a world of green, denizens यानी an animal that lives और is found in a particular place. तो वो कह रहे हैं कि जो आंट जेनिफर जो एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं एक टाइगर की, वो बहुत ब्राइट येलो कलर का है, शाइन कर रहा है और वो बड़े बड़े स्टेप्स ले रहा है, और उसकी बैकग्राउंड जो है वो ग्रीनरी है, यानी वो फॉरेस्ट में ग्रीनरी में चल रहा है। डेनिजन्स यानी वो जिस जगह रहता है, फॉरेस्ट में रहता है, वहाँ उसे सब जानते हैं, उसकी एक आइडेंटिटी है। और ऑन दी अदर हैंड जो आंट जेनिफर है वो कैसी है? वो ब्राइट नहीं है, वो बहुत डल है, बहुत वीक है, वो बोल्डली नहीं चलती हैं, वो बहुत डल तरीके से, बहुत झुकी हुई हालत में चलती हैं, क्योंकि वो अपने हस्बैंड से बहुत परेशान हैं। और जैसे डेनिजन्स यानी जैसे एक आइडेंटिटी होती है फॉरेस्ट में कि टाइगर आ रहा है, वैसे उनकी खुद की अब कोई आइडेंटिटी घर में नहीं बची है। They do not fear the men beneath the tree, they pace in a sleek chivalric certainty. Sleek का मतलब क्या होता है? एलिगेंट, ब्यूटिफुली। एंड शिवलरिक का मतलब क्या होता है? Being courteous specially to women, an act of great gentleman. तो वो यहाँ बोल रहे हैं कि जो एम्ब्रॉयडरी में उनका टाइगर चल रहा है, यानी चलते हुए जो वो बना रही है टाइगर को, वो किसी से डरता नहीं है। डू नॉट फियर, क्योंकि टाइगर को किसी से डर नहीं लगता, वो बहुत बोल्ड है, उसको किसी से डर नहीं लगता। ऑन द अदर हैंड जो आंट जेनिफर है वो हमेशा डरती है, किससे? अपने हस्बैंड से, और अपने मन का कुछ नहीं कर सकती है।
जैसे एलिगेंटली ब्यूटीफुली एक टाइगर वॉक करता है और सबसे सब और मतलब उसको अगर कोई परेशान ना करे तो किसी को परेशान भी नहीं करता है। ऑन द अदर हैंड जो यहाँ पर कौन है, आंट जेनिफर है, वो इतनी प्राउडली और बोल्डली अपने घर में नहीं चलती है और उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं उनके हस्बैंड, यानी उनके हस्बैंड एक जेंटलमैन नहीं है। तो वो बेसिकली एक बहुत टॉक्सिक जहरीली मैरिज में फंसी हुई है जहाँ उनका हस्बैंड बहुत ज़्यादा डोमिनेंट है। Okay, second paragraph, Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool find even the ivory needle hard to pull. Fluttering का मतलब क्या होता है? To move in, move in a quick irregular motions as if being agitated. Fluttering यानी ट्रेम्बल करना, कांपना, डर के मारे कांपना, इसे फ्लटरिंग कहते हैं। तो वो कह रहे हैं जो आंट जेनिफर्स की फिंगर्स है, जो उंगलियां हैं, वो जैसे ही वुल यानी ऊन के जो धागा से अपनी एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, वो एम्ब्रॉयडरी करते वक्त भी उनके हाथ क्या है, कांप रहे हैं। क्यों कांप रहे हैं? क्योंकि वो बहुत वीक हो गई हैं। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इतना काम किया है, उनके हाथों ने इतना काम किया है कि अब वो वीक हो गई हैं। और इतनी वीक हो गई हैं कि जो आइवरी नीडल है, जो पतली सी एक नीडल, एक सुई है जिसका कोई वेट नहीं होता, उसको क्लॉथ के बाहर निकालने डालने में भी वो, वो नीडल भी उनको इतनी भारी लग रही है। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने इतना काम किया कि उनको अब सुई का भी वेट बहुत भारी लग रहा है, वीक हो गई, उनके उंगलियां कांप रही हैं। सेकेंड रीज़न ये है कि वो अपने हस्बैंड से बहुत डरती हैं, तभी वह कांप रही हैं। उन्हें शायद इस बात का डर है कि उनके हस्बैंड अगर अचानक से आ गए और उन्होंने देख लिया कि वो कोई काम नहीं है कर रही है और फालतू की एम्ब्रॉयडरी कर रही है, अपना टाइम वेस्ट कर रही है, तो वो शायद उस पर चिल्लाएंगे। तो इसीलिए उनको डर लग रहा है, उनके हाथ ट्रेम्बल कर रहे हैं, फ्लटर कर रहे हैं। तो एम्ब्रॉयडरी करना आंट जेनिफर की हॉबी है, उनका फेवरेट पास टाइम है, फेवरेट चीज़ है। तो अपनी मन की चीज़ कर भी नहीं सकती वो, क्योंकि उनको उनके हस्बैंड से डर लग रहा है कि वो आएंगे गुस्सा हो जाएंगे, इसीलिए उनके हाथ कांप रहे बिकॉज शी इज़ वीक, और सेकेंडली उनको अपने हस्बैंड से डर लग रहा है। The massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. ये वेडिंग बैंड क्या है? ये वेडिंग बैंड है उसकी वेडिंग रिंग। तो वो कह रही हैं कि जब उनकी उस उसके हस्बैंड से, अंकल यानी उनके हस्बैंड से जब उनकी शादी हुई थी, तो उन्होंने उसको एक ये वेडिंग बैंड बनाया था, यानी कि इंगेजमेंट रिंग पहनाई थी। अब इस इंगेजमेंट रिंग को वो आप अपनी लाइफ में कभी सपो-, कभी अफोर्ड नहीं कर सकती। कह रही है ये जो इंगेजमेंट रिंग है वो उस वक्त मेरे हस्बैंड ने खरीद के दी थी और आज भी ये उन्हीं की है, ये मेरी नहीं है, क्योंकि मैं इसे अफोर्ड नहीं कर सकती। मैं इतनी ज़्यादा डिपेंडेंट हूँ अपने हस्बैंड पे कि मैं अपने लिए अपनी चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकती।
और वो कह रही है कि जो अंकल की जो वेडिंग बैंड, जो ये उन्होंने जब मुझे रिंग पहनाई थी, तो इस रिंग के साथ मेरे शोल्डर्स पे बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ गई थी, मेरे कंधों पे बहुत सारा भार, बहुत बर्डन आ गया था, जो कि एक शादी के साथ एक वुमेन की लाइफ के में आता है। शादी सिर्फ नहीं होती, शादी के साथ बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होती है जो एक वुमेन को कैरी करनी पड़ती है थ्रू आउट हर लाइफ, पूरी ज़िंदगी। तो कह रही है कि अभी जो वेडिंग रिंग मुझे पहनाई है ये मेरे लिए एक बर्डन की तरह बन गई है, एक, एक बोझ की तरह बन गई है, क्योंकि इसके साथ इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो मुझे फेस करनी पड़ रही हैं। और वो सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में मेरे हस्बैंड का हार्श बिहेवियर, डोमिनेंट बिहेवियर भी आता है और बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हैं। तो वो कह रही है sits heavily upon Aunt Jennifer's hand, यानी कि इतनी उम्र हो गई आज आंट जेनिफर की, वो जेनिफर से आंट बन गई, एक आंटी बन गई है, यानी बहुत एज हो गई है उसकी। तो वो कह रही है कि वो जो रिंग उन्होंने पहनी हुई है वो अब उनको बहुत बर्डन लग रही है, जिसका कोई वेट नहीं है, अब उनको बोझ लग रही है, क्योंकि उसके साथ इतना सारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज का बोझ भी उनके साथ आ गया है इस रिंग के साथ उनके पास। Third paragraph, when aunt is dead her terrified hands will lie, still ringed with ordeals she was mastered by. Ordeals का मतलब क्या होता है? एक्सट्रीमली सीवियर टेस्ट्स और एक्सपीरियंसेस, यानी एक इंसान अपनी पूरी उम्र में, ऑडियल्स यानी एक इंसान अपनी पूरी जिंदगी में कितने ज़ारे, कितने बुरे बुरे एक्सपीरियंस से, हार्श एक्सपीरियंसेस से गुजरता है और हर लाइफ के मो-, मोड़ पर उसको टेस्ट यानी कि बिल्कुल इम्तिहान देने पड़ते हैं अपनी लाइफ में, उससे हम ऑडियल्स कहते हैं। तो वो बोल रही हैं, पोएटेस कह रही हैं कि जब आंट इज डेड, जब आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी, her terrified hands will lie. Terrified यानी जो उसके बुरे वीक हैंड्स हैं, जो हैंड्स काम कर करके जो खराब हो गए हैं, वो हैंड्स भी लाई हो जाएंगे। जैसे ही वो डेथ हो जाएगी उसकी, उसके अंदर से लाइफ चली जाएगी, तो उसके हाथ भी ऐसे लाए होके यानी वहीं वहीं ज़मीन पर पड़े रहेंगे। Still ringed with ordeals she was mastered by, लेकिन फिर भी उसके उंगली में, उसके फिंगर में वो रिंग रहेगी जो उसकी शादी में उसके हस्बैंड द्वारा उसे पहनाई गई थी। यानी वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और जो इतनी सारे हार्श एक्सपीरियंसेस उसने शादी की वजह से इस वेडिंग रिंग को पहनने के बाद जो फेस करें, जो मुसीबतें उसने हर कदम पे लाइफ में जो फेस करी हैं, वो सब एक्सपीरियंसेस उसके साथ उसकी डेथ के बाद भी रहेंगे। डेथ तो हो जाएगी उसकी, लेकिन हाथ में फिंगर अब भी रहेगी, यानी अब भी वो वाइफ कहलाएंगी अपने हस्बैंड की, और वो सारे एक्सपीरियंसेस, सारे हार्श एक्सपीरियंसेस जो टेस्ट और एक्सपीरियंसेस उन्होंने फेस किए अपनी लाइफ में, वो सब उनके साथ उनकी डेथ के बाद भी एसोसिएटेड रहेंगे।
The tigers in the panel that she made will go on prancing, proud and unafraid. Panel क्या होता है? पैनल इस तरीके का कपड़ा होता है जो बनाया जाता है और इसी के ऊपर जो एम्ब्रॉयडरी और जो डायग्राम्स होते हैं बनाए जाते हैं। तो इस बॉर्डर को इसको पैनल कहते हैं। तो वो बोल रही हैं कि जो टाइगर्स वो बना रही हैं इस पैनल पे, इस कपड़े पे, इस क्लॉथ ऑफ क्लॉथ पे जो उसने बनाए हैं, वो प्रांसिंग करते रहेंगे, यानी प्राउडली और बिना डरे मूव करते रहेंगे। वो हमेशा प्राउड रहेंगे, यानी कि हमेशा प्राइड फील करेंगे, और अनअफ्रेड यानी कि उनको किसी से डर नहीं लगेगा उनकी डेथ के बाद भी। तो इसका मतलब ये है कि भले ही आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी, लेकिन जो उन्होंने टाइगर बनाया है उस पैनल पे वो हमेशा वैसे ही रहेगा, बोल्ड, प्राउड, अनअफ्रेड, जिसको किसी से डर नहीं लगता। लेकिन आंट जेनिफर की जो इच्छाएं हैं वो मर गई, उनकी डेथ के साथ उनकी डिजायर्स भी किल हो गई। वो कभी भी बोल्ड नहीं बन पाई, ना वो अपने हस्बैंड से अपनी डिस्कशंस कर पाई कि मुझे इस चीज़ से डर लग रहा है या मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही है, और हम कभी भी प्राउडली नहीं वो वॉक कर पाएंगे क्योंकि वो इतनी ज़्यादा वीक हो चुकी हैं। तो बेसिकली जो टाइगर है वो तो हमेशा निडर होकर चलता रहेगा, लेकिन आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी, लेकिन फिर भी वो इस टाइगर जैसी बोल्ड और अनअफ्रेड नहीं कर, बन पाएंगी क्योंकि उन्होंने अपनी सारी डिजायर्स, अपनी सारी इच्छाओं को किल कर दिया है अपने अंदर। सो चिल्ड्रन, यहाँ पे हमारा पोम का Explanation खत्म होता है। Now let's begin with some poetic devices used in the poem. तो पहला पोएटिक डिवाइस जो पोम में यूज हुआ है वो है राइम स्कीम। आप अगर हर लाइन को देखेंगे तो उसमें राइमिंग वर्ड्स यूज हुए हैं। जो पूरी पोम है उसमें 12 लाइन्स हैं। ये जो पूरी पोम है ये पूरी 12 लाइन्स हैं। टोटल 3 स्टैंजाज है पूरी पोम में। जो फर्स्ट 2 लाइन्स हैं वो राइम स्कीम सेटअप कर रही हैं। तो rhyme pattern for the poem क्या है? A A B B C C D D E E N F. The rigid pattern mirrors the rigid life of Aunt Jennifer. तो देखते हैं क्या है। पहली लाइन में सीरीन एंड ग्रीन, दूसरी लाइन में ट्री सर्टेनिटी, फिर वुल एंड पुल, फिर बैंड एंड हैंड, फिर लाई एंड बाय, एंड लास्ट में मेड एंड अनअफ्रेड। तो ये दो, हर दो लाइंस के जो लास्ट वर्ड्स हैं वो राइम स्कीम कर रहे हैं। और राइम स्कीम क्या यूज हुई है? ए यानी ये दोनों में सेम, बी यानी इन दो लाइन में सेम, सी यानी इन दो लाइन में सेम, डी यानी ये दो लाइंस में सेम राइमिंग यूज हुआ है, ई यानी इन दो लाइंस में सेम, एंड एफ यानी इन दो लाइंस में सेम। तो A A B B C C D D E E and F F, ये पूरा आपका राइम स्कीम यूज हुआ है पूरी पोम के 12 लाइंस में। So this was the first poetic device.
सेकेंड यूज हुआ है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? It is the attribution of human characteristics to non human things and animals. जो पर्सनालिटीज या जो क्वालिटीज ह्यूमंस की होती हैं, अगर वो आप एनिमल्स के साथ या किसी नॉन लिविंग थिंग के साथ एसोसिएट कर देते हो तो दैट इज कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन। यहाँ क्या यूज हुआ है? स्लीक शिवलरिक सर्टेनिटी। स्लीक और शिवलरिक कौन होते हैं? इंसान होते हैं, लेकिन यहाँ पे इसको किससे कंपेयर किया गया? एक एनिमल से, यानी कि एक टाइगर से। तो यानी कि यहाँ पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है। The tigers are personified through the poem when they are described as being proud, confident and unafraid. तो प्राउड इंसान होते हैं, कॉन्फिडेंट भी इंसान होते हैं, अनअफ्रेड ऑफ मैन भी इंसान होते हैं, लेकिन ये सारी, अ, ह्यूमन क्वालिटीज एक एनिमल के साथ अगर एसोसिएट की गई है तो दैट इज अ पर्सोनिफिकेशन। नेक्स्ट जो यहाँ पे यूज हुआ है वो है metaphor. It is a literary devices that, that device that is used to make a comparison between two things that aren't alike but do have something in common. तो मेटाफर एक ऐसा लिटरेरी डिवाइस होता है जिसमें दो चीजें जो अलग-अलग होती हैं और उनको साथ में यूज किया जाता है कंपैरिजन करने के लिए, और उन दोनों चीजों में कुछ ना कुछ चीज कॉमन जरूर होती है, होती अलग है पर दोनों में कोई एक चीज जरूर कॉमन होती है, और कंपैरिजन के लिए जब आप यूज करते हो तो दैट इज मेटाफर। जैसे bright topaz denizens of a world of green, the poet compares the yellow stripes of the tigers to a precious stone topaz. तो क्या कंपेयर हो रहा है? ब्राइट टोपर्स, यानी टोपर्स क्या? एक प्रेशियस स्टोन। इसको कंपेयर किससे हो रहा है? इसका कंपेयर हो रहा है जो टाई-, टाइगर की बॉडी पे जो येलो कलर होता है उससे, जो स्ट्रिप्स होती हैं येलो कलर की, उससे कंपेयर हो रहा है। दोनों अलग-अलग चीजें पर दोनों में एक चीज कॉमन है, ब्राइट येलो कलर, तो यहाँ पे मेटाफर यूज हुआ है। देन जो नेक्स्ट आपका पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है वो है alliteration. The occurrence of the same letter और sound at the beginning of the adjacent और क्लोजली कनेक्टेड वर्ड्स। हम सबको पता है कि वावल्स कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। इन फाइव लेटर्स को छोड़ के जितने भी लेटर्स होते हैं वो सारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। जब किसी लाइन में दो वर्ड्स साथ में यूज होते हैं और उनके जो फर्स्ट लेटर्स होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं, that is alliteration. For example chivalric certainty, दोनों वर्ड्स साथ में और दोनों के फर्स्ट लेटर्स क्या है? सी, यानी क्या है? कॉन्सोनेंट यूज हुआ है, तो दिस इज एलिट्रेशन। फिंगर्स फ्लटरिंग, दोनों वर्ड्स साथ में यूज हुए हैं और दोनों वर्ड्स के जो फर्स्ट लेटर्स हैं वो है F, again consonant. And last में प्रांसिंग प्राउड, दोनों वर्ड्स साथ में यूज हुए हैं और दोनों के फर्स्ट लेटर्स हैं P, again a consonant is used, that means यहाँ पे एलिट्रेशन यूज हुआ है।
देन हमारा जो नेक्स्ट यूज हुआ है पोएटिक डिवाइस वो है hyperbole. It is a device that uses exaggeration to express a strong emotion. जब पोम में कोई ऐसी लाइंस या कोई ऐसे वर्ड्स यूज होते हैं जिसको एग्जैजरेट करके बताया गया, यानी कि बढ़ा चढ़ा के बताया गया ताकि पता चले कि हम कितने स्ट्रांगली, कितने स्ट्रांग इमोशंस के साथ उस बात को बोलना चाह रहे हैं और कितना बिलीव कर रहे हैं, उसे हम हाइपरबोल बोलते हैं। यानी बहुत ज़्यादा हाइपरबोल यानी बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट करके आपने बोला है। एग्जाम्पल क्या है पोम में से? Massive weight of uncle's wedding band. Massive weight of uncle's wedding band, wedding band यानी कि वेडिंग रिंग। अब रिंग का क्या वेट होता है? कुछ भी वेट नहीं होता, बहुत कोई भारी नहीं होता, लेकिन यहाँ क्या होता है? मैसिव वेट, बहुत भारी थी अंकल की वेडिंग रिंग। तो यहाँ रिंग तो भारी नहीं थी, लेकिन बताने की कोशिश हो रही है कि जो वेडिंग रिंग थी वो इसलिए भारी थी क्योंकि उसके साथ आंट जेनिफर के पास बहुत सारे बर्डन रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आ गई थी, तो वो रिंग भी अब उनको भारी लगने लगी थी बहुत। The poet exaggerates the weight of her husband's wedding ring to make a point about how dominating is. तो ये पता चल रहा है कि उनका हस्बैंड कितना डोमिनेटिंग था कि उसको अब उसकी जो वेडिंग रिंग है, जो शादी में पहनाई गई रिंग है, वो भी अब बर्डन लग रही है, बहुत बोझा लग रही है। ओके, और आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी क्लास 12th की जो फ्लेमिंगो बुक है उसकी poem number 6 aunt Jennifer's tiger और उसकी समरी एंड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स आज हम कवर करेंगे। So let's begin. The poet expresses the inner feelings of a woman, Aunt Jennifer. The aunt is embroidering a design comprising of energetic, fearless tigers and moving freely around the bright greenery. तो ये जो पोएट है ये कौन है? ये एड्रीन रिच है, यानी ये खुद एक फीमेल है और ये फेमिनिस्ट है। फेमिनिस्ट यानी कि ये औरतों के साथ बुरे व्यवहार को किए गए, जो भी कोई औरतों के साथ, विमेन के साथ बुरा व्यवहार करता है उनके खिलाफ खड़ी होती है और उनके फीमेल्स के फेवर में बात करती है। तो वो खुद एक फीमेल और उन्होंने ये जो पोम लिखी वो एक फीमेल के बारे में लिखी है। एक आंट है, काफ़ी एज की एक लेडी है जिनका नाम है जेनिफर, उनकी ये स्टोरी। तो ये जो पोएट है ये उस वुमन आंट जेनिफर की इनर फीलिंग्स के बारे में एक्सप्रेस करी है, क्योंकि जो आंट जेनिफर है उनके हस्बैंड बहुत डोमिनेटिंग है, काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग है और जिसकी वजह से उन्होंने पूरी ज़िंदगी बहुत काम किया है, बहुत हार्डवर्क किया है और अब वो बहुत वीक हो गई हैं। तो ये जो आंट है इनकी एक हॉबी है, इनका एक आर्ट है, वो क्या है? एम्ब्रॉयडरी करना, यानी सुई धागे से कपड़े पर इस तरीके से सिलाई करना और इस तरीके से डिज़ाइंस बनाना। तो ये क्या कर रही है? ये एम्ब्रॉयडरी कर रही है और अपनी एम्ब्रॉयडरी में किसकी डिज़ाइन बना रही है? एक टाइगर की। और टाइगर कैसा होता है? एनर्जेटिक होता है, फियरलेस होता है और मूव करता है इधर उधर फ्रीली ब्राइट ग्रीनरी में। तो बेसिकली ये जो आंट है ये जब भी आपका अपने इसको फ्री टाइम मिलता है और जब इसके हस्बैंड नहीं होते हैं घर पे, तो ये चुपचाप अपनी हॉबी, अपनी पसंद की चीज़ करती है, वो होती है एम्ब्रॉयडरी। इस एम्ब्रॉयडरी में ये टाइगर बना रही है और टाइगर कैसा होता है? बहुत एनर्जेटिक, यानी बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत एनर्जी होती है इसके अंदर। किसके ऑपोजिट? आंट के अपोजिट, क्योंकि आंट बिल्कुल एनर्जेटिक फील नहीं करती, वो बहुत वीक फील करती क्योंकि पूरी ज़िंदगी उसने अपने हस्बैंड के लिए बहुत काम किया है।
फिर टाइगर कैसा होता है? फियरलेस टाइगर, यानी टाइगर को किसी से डर नहीं लगता। अगेन किसके ऑपोजिट है? आंट जो बना रही हैं उस उनके ऑपोजिट है, क्योंकि आंट हमेशा बहुत डरती हैं अपने हस्बैंड से। इनफैक्ट उनकी उंगलियां कांप रही हैं इस वक्त जब वो क्या कर रही हैं, एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, क्योंकि उन्हें डर लगता है कि उनके हस्बैंड अगर आ जाएंगे तो वो चिल्लाएंगे उन्हें, क्योंकि उन्हें लगेगा कि भाई ये तो फ्री बैठी है, अपने फ्री टाइम में अपना टाइम वेस्ट कर रही है, कुछ काम नहीं कर रही घर का। तो इसीलिए वो बिल्कुल बहुत डरती हैं अपने हस्बैंड से, जो कि ऑपोजिट है इस टाइगर से, क्योंकि टाइगर को किसी से डर नहीं लगता। टाइगर क्या कर रहा है? फ्रीली मूव कर रहा है, इधर उधर मूव कर रहा है। टाइगर्स आराम से जिस जगह, जिस जंगल में, हरे भरे फॉरेस्ट में इधर उधर मूव करते हैं, उसको किसी का डर नहीं है। लेकिन उसी के ऑपोजिट, उसी के कॉन्ट्ररी जो आंट है वो अपने ही घर में, खुद के ही घर में आराम से इधर उधर नहीं घूम सकती, क्योंकि उन्हें हर वक्त अंकल की या जो उसके जो हस्बैंड है उन, उनको उनका हमेशा डर लगा रहता है। तो बेसिकली उन्हीं के घर में उनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है। और ये कैसे घूम रहा है टाइगर? ब्राइट ग्रीनरी में, यानी कि हरे भरे फॉरेस्ट में, उनके घर में, अप, अपने ही घर में फॉरेस्ट, यानी अपने ही अपने ही घर में टाइगर, यानी फॉरेस्ट में वो क्या कर रहा है, इधर उधर घूम रहा है और फ्रीली अपनी ज़िंदगी जी रहा है, जो कि अगेन ऑपोजिट है आंट की, क्योंकि आंट अपने घर में उनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, उनको कोई रिस्पेक्ट नहीं करता, स्पेशली अंकल बहुत डोमिनेटिंग है, तो वो अपने घर में खुली हवा में सांस भी नहीं ले सकती हैं। तो आंट जेनिफर की जो हॉबी एम्ब्रॉयडरी करने की, उसमें वो टाइगर बना रही हैं और टाइगर बना के वो क्या एक्सप्रेस कर रही हैं, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रही हैं कि जैसा ये टाइगर है, fearless, energetic, he moves here and there freely, वैसी वो वो भी वैसी बनना चाहती है। उसको भी खुली हवा में सांस लेनी है, उसको भी एक्सेप्टेंस चाहिए घर में, रिस्पेक्ट चाहिए और लव चाहिए, जो कि नहीं मिल रहा एग्जैक्टली वैसे जैसे एक टाइगर को मिलता है। She is living a life in which she is always agreeing on the demands and commands of her husband. तो वो कैसी ज़िंदगी जी रही है आंट, एक ऐसी ज़िंदगी जी रही है जिसमें वो अपने हस्बैंड की हर बात पे एग्री करती है, उनके पास को, कोई चॉइस नहीं है, उनको अपने हस्बैंड की हर बात माननी पड़ती है। उनके हस्बैंड जो भी चीज़ डिमांड करते हैं और जो भी उनको कमांड करते हैं, कमांड करने यानी जो भी ऑर्डर्स देते हैं उनको, वो सब उनको मानने ही पड़ते हैं। Her acts are dominated by him and she fears him constantly. जो भी आंट काम कर रही है जेनिफर यहाँ पे, जो भी उसके एक्शंस हैं वो किस क्यों है, क्योंकि अंकल हमेशा उसके हस्बैंड उसको हमेशा क्या करते हैं, डोमिनेट करते हैं, उसको दबाने की कोशिश करते हैं, उसकी इनर फीलिंग्स बाहर ही नहीं आ पाई, वो रियल उसकी आइडेंटिटी क्या है वो आ ही नहीं पाई, क्योंकि वो वही करती है जैसा अंकल ने ऑर्डर दे दिया बस, और कंटिन्यूसली वो उनके उनसे डरती रहती है। This pattern of the free and fearless tigers reflect her inner desire to live a free and fearless life. तो जो ये फ्री और फियरलेस टाइगर्स की जो डिज़ाइन बना रही है वो अपने पैनल पे, यानी अपने क्लॉथ के कपड़े पे, क्लॉथ के टुकड़े पे जो एम्ब्रॉयडरी कर रही है, ये क्यों बना रही है? क्योंकि इसकी इनर फीलिंग है, उसकी अंदर से दिल से इच्छा है कि मैं भी निडर रहूं, मुझे कोई दबाए ना, मेरी भी कुछ इच्छाएं हैं, कुछ फीलिंग्स हैं जो मैं खुशी खुशी कर सकती हूँ बिना किसी से डरे।
The tigers are graceful, elegant and bright. जो टाइगर्स हैं वो कैसे होते हैं? ग्रेसफुल, उनकी चाल बहुत ग्रेसफुल होती है टाइगर्स की, बहुत एलिगेंट यानी बहुत ब्यूटीफुली मूव करते हैं, ऐसा लगता है उन्हें देखते ही रहें। और ब्राइट है, ब्राइट जैसे कि टोपस स्टोन होता है, यानी कि एक प्रेशियस पत्थर जो कि ब्राइट येलो कलर का होता है। एग्जैक्टली टाइगर भी वैसे ही ब्राइट येलो कलर का बहुत ब्राइट है और शाइन कर रहा है, यानी बहुत एनर्जेटिक है। अगेन आंट के ऑपोजिट, क्योंकि आंट क्या है, उन्होंने पूरी ज़िंदगी इतना काम किया है, इतना डरी रहती हैं वो कि वो बिल्कुल ब्राइट नहीं है, उनके फेस से पूरा ग्लो सब कुछ डल हो चुका है, उन्होंने अपनी ब्यूटी को जैसे समझो किल कर दिया है। Aunt Jennifer's fingers tremble as she embroiders. Aunt Jennifer की जो फिंगर्स हैं वो ट्रेम्बल कर रही हैं, यानी कांप रही हैं जैसे जैसे वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है, यानी वो टाइगर को बना रही हैं। क्यों? She is old but still fears her husband. वो आज इतनी उम्र की हो गई है, वो एक आंटी बन गई है, लेकिन फिर भी उनको अपने हस्बैंड से बहुत डर लग रहा है। उनकी उंगलियां क्यों कांप रही हैं? क्योंकि उनको डर लग रहा है कि अगर अंकल आ जाएंगे और देखेंगे कि वो अपना टाइम वेस्ट कर रही है, घर का कुछ काम नहीं कर रही और ये सब कढ़ाई बुनाई सिलाई ये सब कर रही है, तो वो उससे चिल्लाएंगे। ऑल्सो उसकी उंगलियों ने पूरी ज़िंदगी इतना काम किया है कि अब वो कांप रही है। उसको एक छोटी सी नीडल जिससे वो क्लॉथ को, जिसको वो क्लॉथ से अंदर बाहर निकाल रही है, वो तक उसको भारी लग रही है क्योंकि उसकी फिंगर्स बहुत ज़्यादा वीक हो गई हैं। She does not enjoy the freedom to do anything as per her wish. और वो अपनी मर्जी से अपना कोई काम नहीं कर सकती, अपनी फेवरेट हॉबी भी नहीं कर सकती, because she is afraid of her husband. She is scared doing the embroidery too and fears her husband's anger. उसको डर लग रहा है कि अगर अंकल ने देख लिया तो वो गुस्सा हो जाएंगे कि तुम टाइम वेस्ट कर रही हो और एम्ब्रॉयडरी कर रही हो। Since the day she got married she has been fulfilling the demands of her husband. जिस दिन से आंट की शादी हुई है उसके हस्बैंड से, उस दिन से लेके आज तक वो अपने हस्बैंड की सिर्फ हर डिमांड, हर ज़रूरत को पूरा कर रही है बिना ना बोले हुए। The wedding ring on her hand is a constant reminder that she belongs to her husband. जो उसकी फिंगर पे, आंट की फिंगर पे जो वेडिंग रिंग उसने पहनी हुई है, उससे बार बार उसको याद आता है कि ये जो मेरे हस्बैंड हैं, ये मेरी रिंग के साथ एसोसिएटेड सारी फीलिंग्स हैं और ये वो मेरे हस्बैंड हैं, तो मुझे इनका काम ज़िंदगी भर करना ही, और वो फंस चुकी हैं इस मैरिज में एक तरीके से। The burden of the demanding marriage has exhausted her. और ये जो बर्डन है, ये रिंग पहनने के बाद एक बर्डन और रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है आंटी के पास कि भाई वो प-, उनको हर चीज़ अपने हस्बैंड की एक तरीके से माननी है। तो ये जो अब रिंग पहनने के बाद बर्डन है वो उससे एग्जॉस्ट हो गई हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से थक गई है क्योंकि अंकल ने कंटिन्यूसली उनको हिट किया है, उनको डिमांड किया है, हमेशा उनको ऑर्डर्स देते रहते हैं और घर में कोई रिस्पेक्ट नहीं है। The torment will not end until her death. Torment का मतलब क्या होता है? Suffering and torture. तो आंट ने अपनी पूरी ज़िंदगी सफ़र किया, यानी भुगता है, बहुत टॉर्चर फेस किया है अंकल का। तो बोल रही है पोएट कि इस लेडी का, इस आंट का टॉर्चर जो है, जो टॉर्मेंट है, ये तभी ख़त्म होगा जब इसकी डेथ होगी, अदरवाइज तो ये पूरी ज़िंदगी सिर्फ बर्दाश्त करती रहेगी और सहती रहेगी अंकल का dominance.
Even after her death the ring will remain on her hand and she will never be free. तो ये बता रही है पोएटेस कि डेथ के बाद उसके अंदर से लाइफ तो निकल जाएगी, लेकिन वो जो वेडिंग रिंग है फिर भी उसके हाथ पे रहेगी। इसका मतलब ये है कि उसकी डेथ के बाद भी वो जो रिंग के साथ आया हुआ बर्डन था, जो चीज़ें उसने पूरी लाइफ में एक्सपीरियंस करी, सफ़र किया है उसने अंकल के साथ, वो फिर भी उसकी लाइफ में रहेगा उसकी डेथ के बाद भी, क्योंकि जो भी एक्सपीरियंसेस उसकी लाइफ में हुए हैं वो ख़त्म नहीं होंगे, जो हुए हैं वो उसके साथ उसकी डेथ के बाद भी उसके साथ जाएगा। On the other hand, the tigers are, that she is embroidering will continue to move around freely forever. Her desire of freedom and free fearlessness will live on through her tigers. और जो आंट टाइगर्स बना रही है अपने, जो पूरा सिल्क के पूरे डिज़ाइन बना रही है, उसकी डेथ के बाद भी वो टाइगर्स कंटिन्यूसली, um, फ्रीली इधर उधर मूव करेंगे, फॉर एवर मूव करेंगे। जैसे टाइगर अनअफ्रेड होता है किसी से, इधर उधर बिना किसी के डर से फ्रीली मूव कर सकता है, वो आंट के डेथ के बाद भी मूव करेगा। लेकिन आंट के अंदर जो ये इच्छा थी कि मैं इस टाइगर जैसी बनूं, मैं भी फ्री हो जाऊं, मैं भी खुश रहूं, मैं, मेरे अंदर भी वैसा ग्लो आए जैसा टाइगर ग्लो करता है, वो सब चीज़ें एक इच्छा ही रह गई, एक डिज़ायर ही रह गई और उसकी डेथ हो जाएगी। उसकी डेथ के बाद भी ये जो टाइगर्स हैं फ्रीली मूव करेंगे, लेकिन वो नहीं मूव कर पाएगी। जो उसकी इच्छा थी कि मुझे भी फ्रीडम मिले, मैं भी निडर रहूं, यानी अनअफ्रेड, किसी से डरूं नहीं, ना अपने हस्बैंड से ना किसी चीज़ से, वो हमेशा इस टाइगर की जो डिज़ाइन है उसमें ही रह जाएगी। वो कभी ये चीज़ फॉलो कर ही नहीं पाएगी क्योंकि उसके हस्बैंड हमेशा बहुत ज़्यादा हार्श है, बहुत डोमिनेंट है, और वो जो लेडी है आंट, वो एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी की विक्टिम हो गई है, यानी शिकार बन चुकी है। सो, यहाँ पे मेरी समरी खत्म होती है। Let's begin with some question and answers. First question, how do denizens and chivalric add to our understanding of the tiger's attitude? तो ये जो वर्ड है डेनिजन्स और जो दूसरा वर्ड है शिवलरिक, ये हमें एक टाइगर के एटीट्यूड के बारे में क्या बताते हैं कि टाइगर्स कैसे हैं। तो आंसर देखते हैं। The word denizens means that they are proud of their home, they feel safe, safe there and have a feeling of belonging attached to it. तो डेनिजन्स का मतलब है कि जो टाइगर्स होते हैं वो कहाँ रहते हैं? जंगल में, फॉरेस्ट में। इसका मतलब ये है कि वो अपने घर के लिए, अपने फॉरेस्ट में जहाँ वो रहते हैं वहाँ बहुत प्राउड फील करते हैं, बहुत अच्छा महसूस करते हैं जब फ्रीली घूमते हैं इधर उधर फॉरेस्ट में, और वो वहाँ सेफ फील करते हैं, उन्हें किसी का डर नहीं है अपने घर में, और उनके अंदर एक फीलिंग है, एक अटैचमेंट है अपने घर से, क्योंकि वो फॉरेस्ट में रहते हैं, फॉरेस्ट के ही एनिमल है, तो उनको एक अटैचमेंट है, वो और कहीं नहीं रह सकते। तो बोल रहे हैं कि ये बात, ये बात बता रहे हैं कि एक, एक एनिमल जो है टाइगर, वो इस ये है डेनिजन्स में है, यानी कि वो कंफर्टेबल फील करता है। ऑन दी अदर हैंड जो आंट है वो अपने ही घर में बहुत डरी डरी रहती है, इधर उधर फ्रीली मूव नहीं कर सकती, उन्हें घुटन होती है, अपने हस्बैंड से डर लगता है, और क्योंकि घर में उनको इतने सारे बैड एक्सपीरियंसेस मिले कि वो अपने घर में सेफ फील नहीं करती और कोई अटैचमेंट नहीं उसे अब अपने घर से।
जो सेकेंड वर्ड है chivalric, chivalric, the word chivalric shows that they have a majestic and worthy position in the vast forest. Majestic मतलब ग्रेट पर्सनालिटी और वर्दी पोजीशन मतलब एन इम्पॉर्टेंट प्लेस। तो वर्ड जो शिवलरिक है वो ये बताता है कि एक जो टाइगर होता है वो बहुत मैजेस्टिक है, यानी बहुत ग्रेट पर्सनालिटी, उसकी पर्सनालिटी ऐसी है कि वो जब चलता है बहुत प्राउडली चलता है और उसको किसी से डर नहीं होता। और उसकी एक वर्दी पोजीशन है पूरे फॉरेस्ट में, यानी एक इंपॉर्टेंट प्लेस है। Tigers are very important for the entire forest. सब लोग वहाँ पे उसे इंपॉर्टेंट देते हैं। अगर आप जू भी जाएंगे तो सबसे पहले लायन या टाइगर को देखना प्रेफर करेंगे दूसरे किसी एनिमल के अलावा। तो एक इंपॉर्टेंट प्लेस होल्ड करता है टाइगर। लेकिन जो आंट है उनकी पर्सनालिटी कैसी है, कोई ब्राइट नहीं है, बिल्कुल डल हो चुकी है, क्योंकि पूरी ज़िंदगी उसने इतना काम किया है कि उसकी पूरी ब्यूटी और उसका पूरा ग्लो खत्म हो चुका है। ऑल्सो उसकी घर में कोई वर्दी पोजीशन नहीं है क्योंकि वो हमेशा डोमिनेटेड रहती है अपने हस्बैंड से और घर में उसकी कोई इंपॉर्टेंट प्लेस नहीं है। Okay, second question, why do you think Aunt Jennifer's hands are fluttering through her wool in the second stanza? आपको क्यों लगता है कि सेकंड स्टैंजा में ये बोला गया है कि आंट जेनिफर के जो उंगलियां हैं, जो हैंड्स हैं, वो फ्लटर कर रहे हैं, यानी कांप रहे हैं जब वो वुल यानी ऊन के धागों को निकाल रही हैं और क्लॉथ से बाहर निकाल रही हैं डिजाइन बनाते time. Why is she finding the needle so hard to pull? उनको एक छोटी सी नीडल जिसका कोई वेट नहीं होता उसको इतनी हार्ड क्यों लग रहा है, उसको इतनी हैवी क्यों लग रही है वो नीडल? तो आंसर है her hands are fluttering probably because she is scared of her husband who would come any time and scold her for sitting idle and wasting her time doing embroidery. तो उनके हैंड्स जो हैं वो इसलिए कांप रहे हैं क्योंकि उसको डर लग रहा है कि उसके हस्बैंड जो है कभी भी घर आ जाएंगे और वो देखेंगे कि ये घर का कोई काम नहीं कर रही और एम्ब्रॉयडरी कर रही है, अपना टाइम वेस्ट कर रही है, और एम्ब्रॉयडरी उनकी हॉबी है, उनका पर्सनल काम है, फेवरेट काम है। तो ये अगर वो देख लेंगे तो वो गुस्सा हो जाएंगे और वो चिल्लाएंगे, इसलिए डर के मारे उसके हाथ कांप रहे हैं। She finds the needle so hard to pull because her fingers are tired of working endlessly all through her life. और उसको एक छोटी सी नीडल जिसका कोई वेट नहीं होता वो इतनी भारी इसलिए लग रही है क्योंकि पूरी ज़िंदगी उसने उन अंकल के लिए इतना काम किया है, घर का इतना काम किया है कि अब उसके उंगलियां, उसके हाथ बहुत वीक हो गई कि अब उसको एक उंगली, उसको एक, एक नीडल पुल करना भी एम्ब्रॉयडरी के लिए बहुत भारी लग रही है, बहुत हैवी लग रही है। Third question, what is suggested by the image massive weight of uncle's wedding band? Poem में एक लाइन है massive weight of uncle's wedding band, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, वेडिंग बैंड क्या है? वो जो रिंग जो उन्होंने अंकल ने पहनाई थी शादी के टाइम, वो वेडिंग बैंड यानी वेडिंग रिंग है। और मैसिव वेट यानी बहुत हैवी वेट, उनको जो ये वेडिंग रिंग का वेट है ना बहुत हैवी लगता है अपनी उंगलियों में। इसका क्या मतलब है?
तो massive weight of uncle's wedding band suggest symbolically that the bindings and obligations of her marriage are so much that they have put a lot of burden and stress on her. क्योंकि उस वेडिंग रिंग के साथ आंट के, आंट को क्या मिला? बाइंडिंग्स, यानी वो अंकल से बाइंड हो गई, जुड़ गई, यानी अपना रिश्ता तोड़ नहीं सकती, फंस गई है। एंड ऑब्लिगेशंस, यानी उन इस वेडिंग रिंग के साथ उसके कंधों पर वो सारा बोझ, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ गई जो कि अंकल की डिमांड्स उसको हमेशा फॉलो करनी है। तो वो कह रही है कि इस रिंग का कोई वेट नहीं है, लेकिन फिर भी मेरी उंगली पर मुझे बहुत भारी लगती है क्योंकि इसी के साथ मुझे बहुत हैवी बर्डन, बोझे वाले रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिल गए और साथ में अंकल का मुझे सारे डिमांड्स फुलफिल करने ज़िंदगी भर, और वो मुझे मारते हैं, मुझे हिट करते हैं। तो वो कह रही है मैं एक बहुत मिजरेबल लाइफ में और इस वजह से मुझे स्ट्रेस हो गया है मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा। Next question, why do you think Aunt Jennifer created animals that are so different from her own character? आपको क्यों लगता है कि आंट जेनिफर उस पूरे, अ, क्लॉथ पे एक एनिमल्स को क्यों डिज़ाइन, एनिमल्स की क्यों डिज़ाइन बना रही है, जैसे टाइगर के डिज़ाइन क्यों ही बना रही है? और टाइगर की जो पर्सनैलिटी है वो कितनी ऑपोजिट है आंट से। टाइगर कितना फ्रीली रहता है, किसी से डर नहीं लगता। On the other hand aunt कितनी, कितनी सप्रेस है, कितनी डल है, डरती रहती है हमेशा अपने हस्बैंड से। तो वो इस तरीके के एनिमल्स के डिज़ाइन क्यों बना रही है? What might the poet be suggesting through this difference? तो इस डिफरेंस से पोएट हमको क्या सजेस्ट कर रहा है, हमें क्या बताना चाह रहा है, हमें वो आंसर में बताना है। तो इसको पॉइंट्स में हमने लिया है इस आंसर को। फर्स्ट पॉइंट है, पोएट कहती है I think that Aunt Jennifer's intense desire for freedom and fearlessness came out through her creativity. तो उसने क्या क्रिएट किया अपनी आर्ट में, क्या दिखाया कि वो एक टाइगर ड्रॉ कर रही है। और टाइगर कैसा होता है, हमेशा फ्री रहता है और फियरलेस, यानी किसी से डरता नहीं है। तो बेसिकली उसकी इस डिज़ाइन से ये पता चलता है कि उसकी इनर फीलिंग, उसकी अंदर की इच्छा है कि वो भी अपनी ज़िंदगी में फ्री रहे, यानी उसको कोई परेशान नहीं करे, बांध के नहीं रखे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के अंदर, और फियरलेस रहे, यानी उसको अंकल से डर उसका ख़त्म हो जाए। तो ये उसकी डिज़ायर बताती है इस एनिमल के डिज़ाइन से। Point number 2, this is the time when she is with herself and then her innermost feelings are expressed here. Her medium of expression is the embroidery. अब जब वो ये डिज़ाइंस बनाती है वो तब बनाती है जब वो अपने फ्री टाइम में होती है, और फ्री टाइम में हम क्या करते हैं, हमारी हॉबी, हमारा फेवरेट काम करते हैं। तो शायद इसी वजह से जब वो अकेली होती है, जब उसके आसपास कोई नहीं होता, जब अंकल भी नहीं होते घर में उसके हस्बैंड, तब अकेले में उसकी रियल फीलिंग्स, जो इनर फीलिंग्स है वो बाहर आती है। और बाहर किस फॉर्म में आ रही है, एम्ब्रॉयडरी के फॉर्म में आ रही है, जिसपे वो टाइगर को बना रही है और अपनी अंदर की इच्छा एक्सप्रेस कर रही है कि उसे भी फियरलेस और फ्रीडम के साथ रहना है जैसे ये टाइगर रहता है। Point number 3, through this difference it is shown that the lady is not what she is, her circumstances have made her this. तो इस डिफरेंस से ये पता चलता है कि टाइगर कितना डिफरेंट और वो कितनी, उसकी खुद की पर्सनालिटी कितनी डिफरेंट है। उससे ये पता चलता है कि वो जो एक्चुअली है That the lady is not what she is, कि एक्चुअली जो लेडी रियलिटी में जो उसकी पर्सनैलिटी है वो पोम में नहीं है। यानी कि रियलिटी में उसकी इच्छा क्या है, फ्री रहने की, फियरलेस रहने की, खुश रहने की, तैयार होने की, ये सब उसकी इच्छाएं हैं। लेकिन वो अपनी इन सब इच्छाओं को किल करके अंकल के सामने वैसे रहती है जैसे अंकल चाहते हैं, बिल्कुल वैसे वैसे डोमिनेट होती जाती है जैसे जैसे अंकल डोमिनेट उसको कर रहे हैं। तो इस डिफरेंस से ये पता चलता है कि वो रियलिटी में बहुत फियरलेस है, बिना फ्रीडम चाहती है और बहुत ही अनअफ्रेड वुमन है, लेकिन क्या करे, दब गई अंकल के नीचे। तो ये डिफरेंस बताता है। ये जो सर्कमस्टांसेस है, ये जो उसकी लाइफ की मुश्किल सिचुएशन है, इस मुश्किल सिचुएशन ने उसको ऐसा बनाया है। वो रियलिटी में ऐसी नहीं है, वो रियलिटी में बहुत बहुत हैप्पी वुमन है, लेकिन अब लाइफ में उसको ऐसे फेस करना पड़ा जो वो ऐसी बन गई है मजबूरी में। Even though she has a desire to live life with respect, लेकिन फिर भी इतनी मुश्किलों के बाद भी उसके अंदर डिज़ायर अब भी है, इच्छा अब भी है कि मुझे लाइफ में मेरे हस्बैंड से रिस्पेक्ट, लव एंड एप्रिसिएशन मिले, इतनी मुश्किलों के बाद भी। सो ऑल दीज थिंग्स ये हैं जो हमको बताते हैं कि टाइगर और आंट की पर्सनैलिटी में काफ़ी डिफरेंस है। So children, with this we come to an end of this session, और यहाँ पे हमने समरी एंड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स खत्म किए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आप मेरे जाके वीडियोस जो है यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, और यूट्यूब पे आपको अगर मेरी वीडियोस नहीं मिल रही तो आपको एक छोटा सा प्रोसेस करना है, वो ये है कि आप हमारे कि गूगल पे आप हमारी वेबसाइट का नाम डालिए जो है magnet brains डॉट कॉम। जब आप ये वेबसाइट का नाम डालेंगे तो इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ पे सारी क्लासेस मेंशन रहेंगी, class 12th, 11, 10, 9, 8 and so on. For example आपको क्लास 11th के इंग्लिश के वीडियोस देखने तो आप क्लास 11th पर क्लिक करिए। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। जो भी टीचर्स क्लास 11th में सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाती हैं इंक्लूडिंग मी जो मैं इंग्लिश लेती हूँ, वो सब लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे इंग्लिश मैं पढ़ाती हूँ, तो जब आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो जितने भी मैंने इंग्लिश के वीडियोस बनाए हैं उसकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी क्लास 11th की। फॉर एग्जाम्पल मुझे हॉर्नबिल बुक जो क्लास 11th की इंग्लिश बुक है उसका फर्स्ट चैप्टर देखना है, द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी का इंट्रोडक्शन, और जब मैं इस पर क्लिक करूंगी तो इस तरीके का जो वीडियो है आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चिल्ड्रन आई होप आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि अगर आपको चैप्टर के वीडियोस यूट्यूब पे इजीली नहीं मिल रहे, वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली आप इजीली कैसे एक्सेस कर सकते हैं। So with this we come to an end of this session, और आप हमारे आगे की और चैप्टर्स और वीडियोस देखने के लिए स्टे ट्यून्ड एंड तब तक के लिए bye bye and thank you.